हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? यार BUSINESS STUDIES CLASS 12 में अच्छा स्कोर करना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इसके लिए आपके पास एक अच्छी स्ट्रेटेजी का होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा ऐसी STRATEGIES जो आपको काफ़ी हेल्प करेंगी BUSINESS STUDIES में अच्छा स्कोर कराने में। So my name is Harsh Thapar, I am a commerce graduated teacher and let's start. देखो, अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो ताकि लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट्स आप लोगों को सबसे पहले मिलती रहे। अब मैं आपको दिखाता हूँ क्या-क्या STRATEGIES रहने वाली हैं आपको अच्छा स्कोर कराने के लिए। देखो, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे वेटेज के ऊपर कि कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का आने वाला है आप लोग के बोर्ड एग्जाम में। ये जो आपका फर्स्ट टर्म का बोर्ड एग्जाम होगा 40 मार्क्स का, जिसके लिए आपको कंपोजिट 90 मिनट्स मिलेंगे, यानी कि डेढ़ घंटे में आपको 40 एमसीक्यूज करने होंगे। तो कैसा रहने वाला है पैटर्न, कौन कौन चैप्टर कितने मार्क्स के, मैं आपको दिखाता हूँ। शुरू के जो आपके तीन चैप्टर हैं, यानी कि nature and significance of management, principles of management और बिजनेस एनवायरनमेंट, तीनों चैप्टर मिला के 16 मार्क्स के हैं। ठीक है, तीनों चैप्टर कंपोजिटली 16 मार्क्स के हैं। कोई भी चैप्टर लाइक 4 4 4, अ, 4 4 और 8 क्वेश्चंस हो सकते हैं, 8 7 1 क्वेश्चन हो सकता है, तो किसी भी तरीके से वो एग्जामिनर क्वेश्चंस बना सकता है। गेटिंग इट, 5 5 6 भी बना सकता है वो। तो 16 मार्क्स का रहने वाला है आप लोग के शुरू के ये तीन chapters, nature and significance of management, principles of management और बिजनेस एनवायरनमेंट। बाकी ये जो दो चैप्टर हैं फर्स्ट बुक के, प्लानिंग और ऑर्गेनाइजिंग, ये 14 मार्क्स के हैं। ठीक है, ये दोनों मिला के 14 मार्क्स के हैं। हो सकता है 7 7 क्वेश्चंस आ जाए, हो सकता है 10 4 क्वेश्चन आ जाए, हो सकता है 8 और 6 क्वेश्चन आ जाए, प्लानिंग में से 8, ऑर्गेनाइजिंग में 6, तो किसी भी तरीके से बना सकता है एग्जामिनर। और मार्केटिंग मैनेजमेंट अकेला 10 मार्क्स का है। टोटल ये हो रहे हैं आपके 40 मार्क्स। तो 40 मार्क्स का आपके जो सारे के सारे ये एमसीक्यूज होंगे, जिसके लिए आपको डेढ़ घंटा मिलेगा। डेढ़ घंटे बहुत होते हैं, अगर आप इन STRATEGIES को फॉलो करोगे एक ही घंटे में आप लोगों का पूरा पेपर हो जाएगा और 40 आउट ऑफ 40 आएंगे आप लोगों के। तो क्या स्ट्रेटेजी रहने वाली है देखो मैं आपको दिखाता हूँ। देखो, जो सबसे पहली स्ट्रेटेजी रहने वाली है वो ये है कि सबसे पहले हमें अपने सिलेबस को कंप्लीट करना है। और सिलेबस को कंप्लीट करने का मतलब ये नहीं है कि हम सिर्फ गो थ्रू करेंगे, हम एक एक टॉपिक को अच्छे से समझेंगे, पढ़ेंगे और याद करेंगे। याद करना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस होंगे। अगर आपको पॉइंट्स याद नहीं होंगे तो आप नहीं पता लगा पाओगे कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो कंप्लीट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है सिलेबस को। और कोई ज़्यादा चैप्टर नहीं है, सिर्फ 5 से 6 चैप्टर ही है आप लोगों के। 6 चैप्टर्स हैं आप लोगों के पास, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर आप एक दिन में भी एक चैप्टर कर लोगे तो 6 दिन में आप लोगों की पूरी की पूरी ये सिलेबस जो है वो कवर हो जाएगा। और मैंने आप लोगों के लिए सेशन स्टार्ट कर दिए हैं BUSINESS STUDIES के। फर्स्ट चैप्टर और सेकंड चैप्टर की वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोड हो गई है, बाकियों की भी धीरे-धीरे अपलोड होती जाएगी, होती जाएगी, आपको मिलती रहेंगी धीरे-धीरे करके हर एक चैप्टर की वीडियो। और कुछ ही दिनों में आपको पूरे के पूरे 6 चैप्टर की वीडियोस मिल जाएंगी जो आपके TERM-1 के लिए हैं। शुरू के दो फर्स्ट चैप्टर और सेकंड चैप्टर उनकी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग जाके वहां से रिवाइज कर सकते हो, पढ़ सकते हो, अच्छे से याद कर सकते हो सारे के सारे टॉपिक्स को। ठीक है, दूसरा काम है आपका जो आपको करना है वो है ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यूज अटेम्प्ट करने हैं। जितने ज़्यादा एमसीक्यूज अटेम्प्ट करोगे उतना ज़्यादा बेटर है। अगर आप एक दिन में 20 से 30 एमसीक्यू भी करते हो किसी भी एक चैप्टर के या दो चैप्टर के, तो डेफिनेटली आप महीने में 600 से भी ज़्यादा एमसीक्यूज कर लोगे। एक महीने में 600 से ज़्यादा एमसीक्यूज, सितंबर अक्टूबर इन दो महीने में अगर आप लोग 1200 के करीब एमसीक्यू कर जाते हो तो डेफिनेट है कि आप लोग का 100% अच्छा स्कोर आएगा ही आएगा। ठीक है, साथ में देखो टाइम मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी है। अगर पेपर आता है लेकिन टाइम सही से मैनेज नहीं कर रहे तो बहुत बड़ी दिक्कत है। 40 एमसीक्यू को पढ़ने में ही कई बच्चों को बहुत टाइम लग जाता है, 2 से 3 मिनट एक एमसीक्यू पढ़ने में ही लगा देते हैं वो, क्योंकि वो जान के आपको केस बेस्ड क्वेश्चन देते हैं, आपका टाइम वेस्ट करने की कोशिश करते हैं और आपका टाइम होता है बर्बाद, और फिर आप सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट भी नहीं कर पाते 40 में से 40। तो 40 के 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के लिए आपका टाइम मैनेजमेंट होना ज़रूरी है। अपनी रीडिंग, अंडरस्टैंडिंग, इन सब चीज़ को जितना फास्ट करोगे उतना ज़्यादा बेटर रहेगा आप लोगों के लिए। ठीक है, देखो हर एक टॉपिक को मैं लर्न करने की बात क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस हैं। अगर एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस है तो आपको हर एक पॉइंट लर्न होना ज़रूरी है। तो हर एक पॉइंट को लर्न करने के लिए आपको सारे चैप्टर्स की फुल डिटेल होना ज़रूरी है। गेटिंग इट, हर एक टॉपिक को अच्छे से याद कर लेना और आपको केस बेस्ड क्वेश्चंस पे ज़्यादा फोकस करना है। जितना ज़्यादा केस बेस्ड क्वेश्चंस पे फोकस करोगे उतना ज़्यादा आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। हर एक तरह का केस बेस्ड क्वेश्चन करो, हर एक टॉपिक के ऊपर 2 से 3 केस बेस्ड क्वेश्चंस करने की कोशिश करो, बल्कि जितने ज़्यादा केस बेस्ड क्वेश्चंस करोगे उतना ज़्यादा आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। तो ये 5 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट STRATEGIES हैं जो आपको हेल्प करेंगी अच्छा स्कोर कराने में BUSINESS STUDIES में। आप लोगों का डेफिनेटली स्कोर मैक्सिमाइज होगा। अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो ताकि लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट्स आप लोगों को सबसे पहले मिलती रहे। Thank you.